इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटर्णेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी। और नाराजगी और acid reflux से जुड़े दर्द से राहत देता है। आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसा कि इसके प्रभावी होने के लिए निर्धारत किया गया है। सोने के 3-4 घंटे के अंदर कुछ न खाएं। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं। ट्रेबे में केलिस कैपसूल एसार को खाली पेट लेना है। ट्रेबे में केलिस कैपसूल एसार दो दवाओं का एक मिश्रन है लिवुस्न पिराइड और रॉबिप्रागोल। लेवु सुल्पिराइड एक प्रोकेनेटिक है जो एसिटाइल को लाइन यानि की एक रासायनिक संदेशवाहक की रहाई को बढ़ा कर काम करता है। यह पेट और आतों की गती को बढ़ाता है और भाटा को रोकता है यानि की एसिट भूजन नली तक जाता है। रेवेप्रागोल एक प्रोटॉन पंप अवरोधक यानि की पीपी आई है। यह पेट में एसिट की मात्रा को कम करके काम करता है जो एसिट से संबंधित अपच और अलसर से राहत दिलाने में मदद करता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन ओन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें. धन्यवाद.